आदित्य, आपसे मेटल स्टॉक्स पर राय लेना चाहेंगे। हम देख रहे हैं कल्याणी स्टील, Tata Steel अभी टॉप गेनर आ चुका है और वजह हम देख रहे हैं कि चीन में जो पीएमआई के आंकड़े आ गए, हालांकि ऑफिशियल जो नंबर्स हैं वो थोड़े कमज़ोर हैं, लेकिन दूसरी एजेंसीज की तरफ से जो नंबर्स आए हैं वहाँ पर बढ़त देखने को मिली इनकी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में, जिसके चलते हमने देखा है कि एशियाई बाजार भी मजबूत क्लोज हुए और आज उसका असर हम इन मेटल स्टॉक्स पर भी देख रहे हैं। Tata Steel ऊपर है, कल्याणी स्टील अठारह परसेंट ऊपर कारोबार कर रहा है। क्या अच्छा लग रहा है आपको? लार्ज कैप कंपनियों के साथ जाना चाहेंगे या फिर कोई mid cap small cap stock अच्छा लग रहा है ट्रेड के लिए?
लार्ज कैप कंपनी के साथ फिलहाल जाना चाहूंगा पूजा, और इसमें दो स्टॉक बहुत शानदार लग रहे हैं। पहला स्टॉक है जिंदल स्टील का, लगातार स्टॉक एक हायर हाइज हायर लो बनाते आ रहा है। पूरे मेटल पैक में ये एक आउट परफॉर्मर स्टॉक रहा है। करंट levels पे भी खरीदारी कर सकते हैं, हालांकि स्टॉक साढ़े चार परसेंट ऊपर ऑलरेडी है, बट मुझे लग रहा है यहाँ पे अभी और तेजी बाकी है स्टॉक में। करंट लेवल से भी खरीदारी कर सकते हैं। इसमें टारगेट लगाया आप आठ सौ चालीस से आठ सौ साठ, दो टारगेट्स रहेंगे, और नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है यहाँ पे सेवन नाइनटी फाइव का। तो सेवन नाइनटी फाइव के स्टॉप लॉस के साथ आप जिंदल स्टील खरीद सकते हैं आठ सौ चालीस आठ सौ साठ के लक्ष्य के लिए। दूसरा स्टॉक है Tata Steel का, ये भी बहुत शानदार लग रहा है पूजा, और बहुत अरसे बाद इसमें एक अच्छी तेजी हमें देखने मिल रही है। वॉल्यूम्स बहुत ही शानदार है आज स्टॉक पे, तो आपको स्टॉप लॉस लगाना है एक सौ पैंतालीस का नीचे में और ऊपर में टारगेट लगाना है एक सौ पचपन का। तो Tata Steel और जिंदल स्टील ये दोनों ही स्टॉक बहुत अच्छे लग रहे हैं इस स्पेस में, और मुझे लग रहा है कि इसमें और बाइंग अभी आने वाली है। बहुत अंडर परफॉर्मेंस है, आउट परफॉर्मेंस धीरे धीरे मेटल पैक में आने वाला है।
Tata Steel और जेएसपीएल पसंद आता हुआ इस वक्त आदित्य जी को।
एचएएल के स्टॉक देखिए, यहाँ पर खबर आई है और सीसीएस के तरफ से यानी कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की तरफ से कंपनी ने करीब पैंतीस हज़ार करोड़ के डील कर लिए हैं, करार किया है और ब्रह्मोस और कुछ अन्य डिफेंस डील के लिए करार हुआ है। तो कुल लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ का ये करार हुआ है, एचएएल के साथ हुआ है, जिसके चलते जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुआ कंपनी की तरफ से एक्सचेंजेस में खबर आई, स्टॉक में एक तेज़ी देखने को मिल रही है। दो परसेंट ऊपर एचएएल यानी कि हिंदू हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का स्टॉक अभी आ चुका है। यहाँ पर क्या करना चाहिए सोनी, आपकी सलाह क्या होगी?
ये यहाँ पे काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। I think thirty two hundred on immediate basis यहाँ पे आपको नजर आ सकता है एचएल। सो करंट Level पे आप Buy कर सकते हैं। थ्री जीरो नाइन जीरो पे अभी स्टॉप लॉस प्लेस कर दीजिए और thirty two hundred, thirty two fifty के रेंज में आपको पहला टारगेट मिलेगा, तो वहां पे आप बुक कर सकते हैं।
तो ये है सलाह एचएएल।